Hi, this is Shubham Pandey and I hope all you doing well. This is a continuing video on Gupta Empire. In my last video we have started the Gupta Empire, जिसमें हमने बात की थी Sri Gupta जो पहले पर्सन होता है Gupta Empire को फाउंड करते हैं, उसके बाद उनके बेटे आते हैं घटोत्कच। ये इतने कुछ खासे रूलर, इतने कोई एफिशिएंट रूलर नहीं रहते हैं कि जो कुछ ऐसा कुछ कर दे उठा के जो Gupta Empire का नाम हो जाए। पर लेकिन उसके बाद जो एक किंग आते हैं, एक एम्परर आते हैं, वो होते हैं Chandragupta I। अब Chandragupta I बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट एक किंग होते हैं, क्योंकि इनके बाद ही सारी चीज़ें फ्लरिश होनी स्टार्ट होती थी। आपके आर्ट की, Science की फील्ड, लिटरेचर, फिलोसफी, सारी फील्ड फ्लरिश होने लग जाती है और सारी चीज़ें एक तरह से पीक पे, बूम पे चली जाती है। तो इसी के वजह से इसको ये भी Chandragupta I को ही एक तरह से माना जाता है कि जो क्लासिकल एज, जो Golden Age of Gupta Empire के बारे में डिस्कस करते हैं, वो इन्हीं से स्टार्ट होता है। तो गुप्ता Chandragupta I के बारे में अच्छे से पढ़ा था, फिर Chandragupta ने क्या क्या चीज़ें की थी। उसके बाद एक और एक एफिशिएंट रूलर आते हैं जिनका नाम होता है Samudragupta. तो Samudragupta ने बहुत अच्छी मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट की थी, उनकी नेवी बहुत एफिशिएंट थी और इसीलिए उनको ए बी स्मिथ ने बहुत एक बड़ा टाइटल दिया था नेपोलियन ऑफ India का, ठीक है। उनके बाद सब कुछ अच्छा चल रहा होता है। अब, अब उनके बाद आते हैं बहुत ही एक बड़े किंग जिनका नाम है Chandragupta I, Chandragupta II, ठीक है। तो पहले Chandragupta I थे, उसके बाद Samudragupta, उसके बाद Chandragupta II। पर यह माना जाता है Chandragupta II जो Samudragupta थे उनके सन तो थे, पर ये यंगर सन थे, इनसे बड़ा भी एक सन था एल्डर सन, और वो भी पहले किंग बना था। अब उसकी थोड़ी स्टोरी समझिए, उसका नाम था रामागुप्ता। तो Chandragupta का टू का ही वो भाई था रामागुप्ता। अब ये विशाखा दत्ता के जो एक उन्होंने प्ले लिखा था उससे ये मिलता है। विशाखा दत्ता एक पोएट थे। तो ये माना जाता है कि रामागुप्ता एक जो किंग बना था इनसे पहले, वो बिल्कुल भी एक तरह से एफिशिएंट रूलर नहीं था और वो बड़ा ही डरपोक कावड़ किस्म का इंसान था। अब ये माना जाता है कि जो साकास थे, जो मैंने आपको बताया था इंडो साइथन थे, जो इंडिया में फॉरेन इन्वेडर जो इन्वेड उन्होंने किया था, वो क्या करते हैं, रामागुप्ता जो किंग होता है उनकी पत्नी जो ध्रुवा देवी होती है क्वीन को उठा के ले जाते हैं। और ये रामागुप्ता इतने एफिशिएंट नहीं होते, बड़े डरपोक किस्म के इंसान होते हैं और ये अपनी क्वीन को वापस लेने जाते हैं। फिर उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया उनका जो छोटा भाई होता है Chandragupta II, वो कहता है कि नहीं हमें अपनी क्वीन लेके आनी है, मतलब जो इनकी रिलेशन में इनकी जो भाभी लगती है उनको लेने जाते हैं। और ये क्या करते हैं, बेस बदल कर जाके साकास के सारे रूलर्स को मारकर अपनी क्वीन को यानी अपनी भाभी को वापस उठा के ले आते हैं, जो Gupta Empire की एक तरह से क्वीन मानी जाती है, उनको वापस ले आते हैं। और उसके बाद इतना गुस्सा चढ़ता है अपने भाई पर, अपने भाई को ही मारकर गद्दी पे बैठ जाते हैं। तो इसी तरह वो एक तरह से Chandragupta II किंग बनते हैं और उसके बाद भी अपनी भाभी से ही शादी कर लेते हैं। तो ये इनकी छोटी सी कहानी थी, ठीक है। इनके बारे में आप, आप एक एक चीजें पढ़ते हैं। Son of Samudragupta and queen Datta Devi, ठीक है। तो ये इनके छोटे सन होते हैं, पहले रामागुप्ता को तो साफ कर देते हैं। अगला क्या, he was known as a Vikramaditya. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, कौन सा ऐसा गुप्ता किंग था जिसने Vikramaditya का टाइटल लिया था, तो वो है Chandragupta II। अगला ये देखिए, he further annex territory including Saurashtra which gave him the western coast line. अब ये माना जाता है कि भाई साहब ने क्या किया, इसने सौराष्ट्र के एरिया को जीत लिया। सौराष्ट्र का एरिया आज के टाइम का जो आपका गुजरात का एरिया, अब गुजरात का एरिया बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए भी होता है क्योंकि वो कोस्टल लाइन है, वो एक तरह से आपका नदी के साथ लगता है, वो समुद्र के साथ लगता है, कौन से अरेबियन सी के साथ लगता है। तो यहीं से ये बाहर के लोगों से, बाहर के जो अलग अलग डायनेस्टी से उनसे ये वो कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं। और ये मानता रोमन एम्पायर जो था उनसे इनका काफी ट्रेड फ्लरिश होते हैं।
इसके बाद अब आगे देखिए क्या कह रहा है, he use matrimonial alliances to expand his kingdom. तो भाई साहब ने क्या किया, इसने मैट्रिमोनियल अलायंसेस भी की, दो तरीके से चीजें की। पहले तो उसने कॉन्क्वेस्ट करके भी चीजें जीती, उसके बाद मैट्रिमोनियल अलायंसेस हम पीछे बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि किंग क्या करता है, या तो वो शादी करके वहाँ की प्रिंसेस से, क्वीन किंग की बेटी से शादी करके वहाँ का एरिया उसको डाउरी एज ए डाउरी मिल जाता है, या फिर वो एनेक्स करके चढ़ाई करके जीत के दूसरे को अपने एरिया में वो कर लेता है, डायनेस्टी में मिला लेता है। तो ये सारी चीजें तो इसने किस किस से मिलाया था ये हम देख लेते हैं। Establish matrimonial alliance with the Nagas, Nagas के साथ इसने मैट्रिमोनियल अलायंस की, उसके बाद वकाटास के साथ भी किया, वकाटकास के साथ भी इसने किए हैं, ठीक है। तो इन दोनों के साथ इसने किए हैं। उसके बाद he gave his daughter Prabha Pavati Gupta, Prabha Pavati Gupta की शादी भी इसने किसके साथ कराई थी, वटाका के रूलर महाराष्ट्र रुद्रसेन टू के साथ कराई थी। तो महाराष्ट्र का एक वटाका का रूलर था रुद्रसेन टू नाम करके, तो उसके साथ अपनी बेटी की शादी भी कराते हैं, ठीक है। He also annex three Satrapa kingdom and assume the title Sakari, ठीक है। तो इस भाई साहब ने क्या किया, इसने बहुत स्त्रापा किंगडम, मैंने आपको बताया था साका की जो डायनेस्टी थी अलग अलग इंडिया में फैली हुई थी, ईस्टर्न में, वेस्टर्न में, मिडल में, आपके सेंट्रल भाग में इंडिया के, तो हर जगह से वो रूल करता है। ये क्या करता है, इनको इनके काफी एरिया स्त्रापास या साकास कह लीजिए, उनके किंगडम को हमले करता है और अपने को अपनी जो उनकी डायनेस्टी होती है अपनी डायनेस्टी के अंदर मिला लेते हैं। इसीलिए इनको इसको एक टाइटल मिलता है। टाइटल कौन सा, साकारी, जिसका मतलब क्या होता है, destroyer of the destroyer of Sakas. तो ये भी आप याद सकते हैं, ये टाइटल किसको मिला था, तो Chandragupta II का ये टाइटल है साकारी, जिसका मतलब क्या है, destroyers of Sakas. He defeated the Saka king Rudrasimha three, thus acquiring Saurashtra and Kathiawar. तो जो काठियावाड़ का जो एरिया है, सौराष्ट्र का एरिया, सारा आपका कहाँ पे, गुजरात का एरिया है, और ये वो जीत लेता है कि इसको हराने के बाद साका का एक किंग होता है रुद्रसीमा तीन को हराने के बाद, Rudrasimha third. Through the western ports the kingdom prosperity grew through trade links with the Roman Empire. तो इसने जैसी वेस्टर्न पोर्ट, आप जैसे इसने गौर-, ने बात की, इसमें गुजरात का एरिया इसने जीत लिया, तो इसी के साथ इसका भाई क्या हो जाता है, इसके ट्रेड लिंक बढ़ जाता है, व्यापार बढ़ जाते हैं किससे, रोमन एम्पायर से। After east and west India, Chandragupta II defeated northern rulers also like the Hunas, Kambojas, Kiratas. तो इसने भाई ईस्ट के लोगों को भी हराया, वेस्ट के लोगों को भी हराया। उसके बाद क्या नॉर्थ में गया, नॉर्थ के रूलर्स जो आपके हुनास हैं, अब हुनास बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसके बारे में हम, अ, बाद में पढ़ेंगे, मतलब जो गुप्ता अगर खत्म हो जाता है एम्पायर उसके बाद हम हुनास के बारे में पढ़ेंगे। फिर कंबोजास थे, फिर Kiratas थे, तो ये सब सारे अलग अलग लोगों को भी इसने हराया अपने उसमें। वो एक ब्रिलियंट एक तरह से माना जाता वो था, कॉन्करर था। तो he was a brilliant conqueror and, uh, and an able administrator as well. अब तो ये देखिए यहाँ पे चीज समझिए भाई साहब, एक कॉन्क्वेस्ट तो कर ही रहे हैं, दूसरों को हरा के उनकी चीजें अपने में मिला रहे हैं अपनी डायनेस्टी में, पर लेकिन ये एक सिर्फ वो ही नहीं है कि मिलिट्री से जीत रहे हैं और वो कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे पॉलिटिकल भी आपको एडवांटेजेस उठाने पड़ते हैं, आपको दिमाग से सोचना पड़ता है, एक अच्छा रूल स्टैब्लिश करना पड़ता है। तो ये एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर भी थे, मतलब अपने शासन प्रशासन को अच्छे से चलाने वाले भी थे। तो दोनों चीजें थी, दोनों का अच्छा मिक्स था, तभी इनके जो डायनेस्टी है वो फल फूल रही थी, अच्छी फ्लरिश हो रही थी। Like his father he was a Vaishnavite. अब वैष्णवाइट का मतलब होता है वैष्णव हिंदू, तो ये अपने फादर की तरह ही वैष्णव हिंदू थे, पर लेकिन हर धर्म को टॉलरेंट थे, हर धर्म के प्रति टॉलरेंट, हर धर्म को ये पूरी पूरी इज्जत बख्शते थे।
His other names as mention in the coin. तो अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक चीज़ समझिए, जो कि आपने इंडो ग्रीक से मैं बार बार बता रहा हूँ आपको कॉइन्स वगैरह बहुत मिले हैं, किसने गोल्ड कॉइन चलाए, किसने सिल्वर कॉइन चलाए, किसने शीशे के भी कॉइन्स चलाए, उसके बाद फिर क्या तो कहते हैं किसी भी कॉइन पर कॉइन से बहुत सारी चीज़ें क्या समझने को मिलती हैं कि हर टाइम में जो वो इंपॉर्टेंट चीज़ों को ही कॉइन पे छापते थे। अब जो गॉड वगैरह डाइटिस वगैरह को इंपॉर्टेंट मानते हैं, भगवान को इंपॉर्टेंट मानते हैं, उसने अपने कॉइन्स पे डाइटिस वगैरह के न, मतलब आकृतियाँ छपवाई, ठीक है। आपने लॉर्ड शिवा की भी देखी थी आकृतियाँ छपवाते हैं कोई लोग। उसके बाद फिर क्या तो कहते हैं आपके जो एम्परर्स वगैरह जो उस टाइम बड़े इंपॉर्टेंट थे, लेजेंड बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट थे, तो वो छपाते थे। ग्रीक में हमने देखा तो उन्होंने अपने ग्रीक गॉड्स के वो छपाए थे, इंडियन गॉड्स के भी बहुत सारे छपवाए हैं। तो कॉइन्स अगर उस टाइम के जो मिले हैं एज ए एविडेंस, तो हमें उससे देख के पता लगता है कि वो उस टाइम वो किसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते थे, रिलीजियस ज़्यादा इंपॉर्टेंट देते थे या एम्परर को ज़्यादा इंपॉर्टेंट देते थे, रूलर्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंट देते थे, किसको इंपॉर्टेंट देते थे। तो ये सारी चीज़ें हमें कॉइन से देखने को मिलती है एज एन एविडेंस। तो अभी देखिए इसके टाइम में कौन कौन से कॉइन मिले, इंक्लूड विक्रमा, देवगुप्ता, देवराजा, सिम सिम्हाविक्रमा, उसके बाद विक्रमादित्य, साकारी। तो ये ये सारे नेम्स उसके टाइम में कॉइन्स पे मिले हमें। His court has nine jewels और नवरत्न। देखिए अब ये भी चीज़ होता था कि उस टाइम अब अब धीरे धीरे हमने बहुत सारे देखे हैं कि अलग अलग एम्परर्स अपने कोर्ट में अलग अलग फील्ड के लोगों को रखते थे, अलग फील्ड के एक्सपर्ट के लोगों को रखते थे, जिससे अलग अलग चीज़ों पे अलग अलग व्यूज़ कंटिन्यूअली उनके कोर्ट में मिलती रहे। तो जब इससे भी हर डेली सभाएं लगती थी तो उसमें वो कोर्ट को अलग अलग मुद्दों पे अलग अलग चीज़ों पे जो बात उठ के आती है तो उस पर अलग अलग व्यूज़ मिलते थे। तो इनके टाइम में भी नवरत्न थे, जिसमें से जो हम मोस्ट जो फेमस उसके बारे में पढ़ते हैं, nine people eminent in the various field. तो अलग अलग फील्ड से उठ के आते थे, ये तो हमको पता ही है, आर्ट से थे, कुछ लिटरेचर से, कुछ साइंस की फील्ड से थे। तो उसमें जो सबसे बड़े उभर के आए हैं उसमें एक महान ग्रेट Sanskrit पोएट कौन थे, Kalidasa. तो आपको पता है Kalidasa बहुत एक इंपॉर्टेंट पोएट हो जाते हैं। तो किसके कोर्ट में थे, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, Chandragupta II के कोर्ट में थे। उसके बाद हरिसेना, ठीक है, हरिसेना भी बहुत बड़े पोएट थे, वो भी इनके कोर्ट पोएट रहे हैं। उसके बाद अमर सिम्हा, जो कि एक लेक्सो लेक्सिकोग्राफर थे। लेक्सिकोग्राफर वो पर्सन होता है जो एक डिक्शनरियां लिखता है, मतलब अलग अलग वर्ड के अलग अलग मीनिंग क्या होते हैं तो वो लिखता है। तो a person who writes dictionary lexicographer. उसके बाद ये क्या नाम है, धनावंतरी थे, फिजिशियन। फिजिशियन वो पर्सन होता है जो मेडिसिन के बारे में अच्छा पढ़ रहा है, सर्जरीज वगैरह कैसे करनी है, ये सब होता है। तो एक चरखा करके हमने पीछे पढ़ा था, वो भी एक बड़ा अच्छा मेडिसिन के फील्ड से पर्सन था, ठीक है। तो अगर हम देखते हैं last point, Fahien a Buddhist and China, a Buddhist from China visited India during his reign. तो एक फायान करके पर्सन है और उसके बाद एक हुनसांग करके पर्सन है, तो ये दो में काफी कंफ्यूज कर जाते हैं। तो फायान आया था आपके Chandragupta II के टाइम में, एक चाइनीज ट्रैवलर था, चाइनीज बुद्धिस्ट ट्रैवलर था। उसके बाद एक जो हुनसांग होता है वो हर्षवर्धन के टाइम में आएगा, हम आगे पढ़ेंगे। His record, he records the prosperity of Gupta empire. तो भाई साहब इनके कोर्ट में जब आते हैं, इनके बारे में पढ़ते हैं और उसके बारे में लोगों को बताते हैं कि इनका टाइम बहुत अच्छा है, यहाँ पे सब कुछ को सबको इतनी इज्जत मिलती है, हर मतलब फील्ड के लोगों में प्रॉस्पेरिटी हो रही है, हर फील्ड के लोग ऊपर बढ़ के आ रहे हैं, हर एक रिलीजियस व्यू हर किसी के माने जाते हैं, सबको इंडिपेंडेंट है। तो ये सारा कुछ अच्छा अच्छा गुप्ता के बारे में कौन लिखते हैं? फायान लिखते हैं, जो बुद्धिस्ट ट्रैवलर होते हैं इंडिया में, चाइनीज बुद्धिस्ट ट्रैवलर, ठीक है। अब उसके बाद हम आगे, उसके बाद जो एक इंपॉर्टेंट पर्सन और आते हैं वो होता है कुमार गुप्ता। इन्होंने तो कुछ ज़्यादा बड़ा बड़ा काम नहीं किया था as compare to Chandragupta Maurya, पर फिर ये भी बड़े इंपॉर्टेंट रूलर हो जाते हैं। He was the son of the Dhruva, uh, Dhruva Devi who extended the Gupta Empire from the North Bengal to Kathiawar, from the Himalayas to the Narmada. तो ऊपर नॉर्थ से हिमालय से लेकर नीचे नर्मदा नदी तक, और यहाँ पे बंगाल जो ईस्ट से लेके वेस्ट में कहाँ तक, गुजरात के काठियावाड़ तक, यहाँ पे इनका रीजन फैला हुआ था। During his reign Hunas invaded. अब देखिए यहीं से स्टार्ट हो जाएगा हुनास का हमला करना। हुनास हमला करते रहेंगे कंटिन्यूसली, धीरे धीरे इतना हमला कर देंगे कि Gupta Empire का डिक्लाइनिंग हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें तो हुनास के हमले इनसे इनके टाइम में स्टार्ट हो गए थे, पर इन्हें किस तरह बचा लेते हैं अपने उसको, अपनी टेरिटरीज को उनके हमले से। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट इनके बारे में क्वेश्चन बन जाता है, who founded the Nalanda University, तो Kumaragupta one founded the Nalanda University. Nalanda University आज के टाइम में कहाँ पर है? बिहार में है, और ये बहुत बड़ी बुद्धिस्ट एक तरह से यूनिवर्सिटी मानी जाती थी। और इसको एक तरह से क्वेश्चन ये भी आता है, जो दो क्वेश्चन मेनली पूछा था, किसने इसको फाउंड किया और किसने इसको डिस्ट्रॉय किया। इसको डिस्ट्रॉय करने, इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी को डिस्ट्रॉय करने वाला एक पर्सन था जो कि एक टर्किश इन्वेडर था जिसका नाम था बख्तियार खिलजी। अब इसकी थोड़ी सी मैं स्टोरी बता देता हूँ, ठीक है, क्योंकि छोटा ही लेक्चर बना है। तो इसकी स्टोरी में यह था कि बख्तियार खिलजी एक टर्किश इन्वेडर था, वो 1200 समथिंग इंडिया में इन्वेड करता है। तो उसने क्या देखा, तो वो एक बार बीमार हो जाता है और उसकी कहीं मतलब दवा दारू उसकी हो नहीं पा रही होती, उसको दवाई नहीं मिल पाती अपनी बीमारी की। तो उसको कोई सजेस्ट करता है कि भाई आप इनके पास चले जाओ, नालंदा यूनिवर्सिटी के लोगों के पास, यहाँ पे अलग-अलग चीज़ों के बारे में, मेडिसिन के बारे में पढ़ाया जाता था, अलग-अलग रिलीजियस के बारे में पढ़ाया जाता, संस्कृत, सब सारी चीज़ें यहाँ पे पढ़ाई जाती थी। बहुत यहाँ पे एफिशिएंट पढ़ाने वाले टीचर्स वगैरह, फिलोसफर वगैरह थे। तो यहाँ पे किसी ने इसको सजेस्ट किया कि भाई तुम इधर चल जाओ, ये बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी है, यहाँ पे चल जाओ, इनके पास हर चीज़ का इलाज है। पर लेकिन ये जो एक वो होता है टर्किश इन्वेडर जो मैंने आपको बताया, ये बख्तियार खिलजी, वो कहता है मैं भाई मुस्लिम हूँ, मुस्लिम किसी और धर्म को नहीं मानता, किसी और धर्म की चीज़ों को यूज़ भी नहीं करते। वो ये मानता था, इतना वो मुस्लिम था, और वो मुस्लिम धर्म को बहुत ज़्यादा प्रो, मतलब एक तरह से ऊपर मानता था, उससे वो समझता था इससे ऊपर कुछ है नहीं और कोई और धर्म को इतनी इज्जत नहीं देता था। तो उसको किसी ने सजेस्ट किया कि भाई तू यहाँ पे आके चल जा, यहाँ से ले ले। तो ये जाता नहीं है, धीरे धीरे उसकी हालत ख़राब होती रहती है। तो कोई इसका एक कमांडर या इसका कोई नीचे का एक सैनिक जाके इन, इन लोगों को रिक्वेस्ट करता है कि ऐसा कुछ दे दो, मेरे जो मालिक है जो बख्तियार खिलजी बड़े बीमार है। तो वो उसको सजेस्ट करता है हमारे पास तो आएगा नहीं, तो ऐसा करो कि भाई तुम ये लेप ले जाओ और जो उनका जो कुरान होती है वो कुरान को डेली पढ़ते थे, तो कुरान पे लगा दो। अब वो जब उसको पढ़ेगा तो अपनी उंगलियों से अपने थूक लगा के ऐसे आगे उसको पेज पलटेगा, तो वो धीरे धीरे वो जो लेप है वो मेडिसिन है उनके अंदर चली जाएगी, वो सही हो जाएंगे। तो ये होता है। तो फिर कोई एक पर्सन आके ऐसे कहते हैं कुरान पे वो सारा लेप लगा देता है, फिर वो जब उसको पढ़ते हैं आगे, मतलब हमारी एक आदत होती है थूक लगा के आगे पेज पलटने की, तो वो ऐसे वो करता है, धीरे धीरे वो सही हो जाता है। फिर बाद में जब उसको पता चलता है कि ये सारा कुछ जो मेरे सही होने का पीछे रीज़न है वो ये सारा रीज़न है कि एक बुद्धिस्ट, ये मतलब जो नालंदा यूनिवर्सिटी के जो डॉक्टर थे, इन्होंने ये ऐसा लेप बनाया था और ये एज ए मेडिसिन मैं, मैंने इंटेक किया है, then after मैं सही हुआ हूँ। तो वो क्या करते हैं कि भाई इनको तो अब वो देखिए यहाँ पे उनको मतलब एक तरह से आगे गिफ्ट देने के बजाय उनको मतलब एक तरह से उनको thanks करने की जगह वो क्या करता है, कहता है कि इनको उड़ा दो।
ये नालंदा यूनिवर्सिटी को पूरी जला देता है और ये माना जाता है यहाँ पे लाखों करोड़ों जो इतने सारे टैक्स थे सारा कुछ जल जाता है और ये माना जाता है ये यूनिवर्सिटी इतनी बड़ी थी और इतना कुछ था यहाँ पे कि छः महीने जलती रही। ये इसलिए जलाता है क्योंकि अब चीज़ समझे, उससे पता था कि यहाँ पे इतने काबिल लोग हैं जिन्होंने मतलब मुझे ऐसे ठीक कर दिया, ऐसे दिमाग लगा के और ऐसे लेप दे दिया। अगर ये थोड़े से बड़े हो गए, अच्छा इनको प्लेटफॉर्म मिल गया तो ये तो कल रूलर बन जाएँगे या फिर ऐसे किंग यहाँ से निकल जाएँगे जो तो मुझे हरा ही देंगे, क्योंकि यहाँ पे हर चीज़ की पढ़ाई होती है, पॉलिटिक्स की पढ़ाई होती थी, अर्थशास्त्र, इकोनॉमी, सबकी पढ़ाई होती थी। तो कहता नहीं भाई ये तो बहुत काबिल है, इनको हटाना पड़ेगा, तो ये पूरा डिस्ट्रॉय कर देता है। तो याद रखना इसको फाउंड करने वाला पर्सन कौन है नालंदा यूनिवर्सिटी Kumaragupta वन, और इसको डिस्ट्रॉय करने वाला पर्सन कौन है Bakhtiyar Khilji, who was a invader of, who was a Turkish invader we can say that, और जो कि 1202 में आता है इंडिया में, ठीक है। अब उसके बाद आगे कोई ऐसे इंपॉर्टेंट रूलर नहीं आता, धीरे धीरे इनकी डायनेस्टी खत्म होती रहती है। तो जो लास्ट ग्रेट किंग में मान के चलेंगे तो वो स्कंदगुप्त ही होता है, ठीक है। और उसने दो, दो तीन बार ही repulsed the ferocious Hunas attack twice and heroic feat entitled him the title of Vikramaditya. तो इसको भी एक विक्रमादित्य टाइटल मिलता है, क्यों? क्योंकि दो तीन बार हुनास का जो अटैक हुआ होता है ये उसको भगा देता है, उनको भगाने में कामयाब होता है। तो इसके बारे में कहाँ लिखा है, इसके बारे में लिखा है भितारी, भितारी जो पिलर्स है इंस्क्रिप्शन। तो पहले आपको मैंने बता रखा है कि जो अशोक टाइम से हम पढ़ते आ रहे हैं कि जो भी कोई किंग वगैरह होता था वो कुछ अच्छा हीरोइक काम करता था, तो उसको कहीं ना कहीं तो आप लिखोगे ना तो लोगों को पता है कि कैसे चलेगा, हिस्ट्री कैसे याद रखेगी उन किंग्स को। तो कहीं ना कहीं वो इंस्क्रिप्शन लिख देते थे, किसी धम्मास, जिसमें धम्मास बनाया तो उसमें चीज़ें लिखी थी अशोका ने, तो ये बहुत सारे इंस्क्रिप्शन, तो ये हमें भिठारी पिलर से इसके बारे में मिलता है। तो कभी ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है, भिठारी पिलर में किस गुप्ता किंग के बारे में लिखा है, तो इनके बारे में लिखा है स्कंदा गुप्ता के बारे में, ठीक है। उसके बाद आगे क्या है, ही वॉज अ वैष्णवा, तो वैष्णवा था ये, was tolerant to the tolerance policy of the preceded. तो उसके बाद उसको हर uh, मतलब एक रिलीजियस व्यू को वो पूरी इज्जत देता था, खुद एक वैष्णवा था, ठीक है। तो यहीं तक एक इंपॉर्टेंट किंग आप जो मैंने आपको पढ़ाए इतने ही हैं, बाकी आपको इंपॉर्टेंट कुछ ज़्यादा नहीं पढ़ना है। देन आफ्टर इसके बाद पाँच चार पाँच किंग और आते हैं, ठीक है, वो उसके बाद फिर डायनेस्टी खत्म हो जाती है, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे उसका हुनास का जो आगे वो आते हैं, तो यहीं तक ये थी, ठीक है। This is the part second था, ठीक है, थैंक यू।